Hello everyone, easy physics by nk channel पर आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। चैप्टर नंबर नौ में आज एक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक हम पढ़ने जा रहे हैं, समरूप चुंबकीय क्षेत्र। समान रूप से कोई चुंबकीय क्षेत्र दे रखा है जिसके हर एक बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता समान होगी। उस समरूप चुंबकीय क्षेत्र में घूर्णन गति करती कोई वस्तु है, वो घूर्णन गति कर रही है। कैसी वस्तु है? धातु की छड़। एक धातु की छड़ है, वो उस समरूप चुंबकीय क्षेत्र में घूर्णन गति कर रही है, यानी किसी एक बिंदु को स्थिर मान करके उसके चारों तरफ घूर्णन गति कर रही है। तो उसमें प्रेरित विद्युत वाहक बल कितना होगा? वो जो धातु की छड़ है उसका एक सिरा पॉजिटिव और एक सिरा नेगेटिव हो जाएगा, यानी उसकी घूर्णन गति के कारण उसके अंदर जो आवेश है उनके ऊपर चुंबकीय बल लगेगा, परिणाम स्वरूप एक सिरा धनावेशित और एक सिरा ऋणावेशित हो जाएगा। तो इसके अंदर उत्पन्न होने वाले प्रेरित विद्युत वाहक बल का व्यंजक व्युत्पन्न करना है। चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। तो यहाँ पर अपने को ये जो क्रॉस आप लोगों को नजर आ रहे हैं ये समान चुंबकीय क्षेत्र है, और क्रॉस का अर्थ है चुंबकीय क्षेत्र की जो दिशा है वो पृष्ठ के तल के लंबवत जस्ट अंदर की तरफ होगी। तो हर एक बिंदु पर इसकी जो तीव्रता है इसको अपन ने बी वेक्टर से कह दिया है। और इसके अंदर ये ओ ए नाम की कोई एक चालक छड़ है जिसकी लंबाई कितनी ले रखी है अपन ने, कैपिटल एल लंबाई की ले रखी है। इसका जो ओ सिरा है वो अपनी जगह स्थिर रहेगा और इसका जो ए सिरा है वो इस तरह से चारों तरफ घूर्णन गति करेगा। यानी जिस तरह से आप लोगों ने घड़ी की जो सुइयां होती हैं, घड़ी की जो सांकेतिक सुइयां होती हैं वो जैसे गति करती हैं। हालांकि अपन इसके जो गति की दिशा है उसको अपन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में लेंगे, वामावर्त दिशा में लेंगे, लेकिन आप इसको देख करके इसकी जो गति है उसको फील कर सकते हैं। आपको इसके साथ में जो घड़ी की सुइयां हैं उनकी जो दिशा है उसको समझना है। तो ये एल लंबाई की एक चालक छड़ है जिसका नाम ओ ए है, वो घूर्णन गति कर रही है। तो घूर्णन गति के लिए इसका घूर्णन वेग अपने पास होना चाहिए। तो इसका जो घूर्णन वेग है जिसे अपन कोणीय वेग कहते हैं, कोणीय वेग की वैल्यू को अपन यहाँ पर कितनी ले लेते हैं, ओमेगा ले लेते हैं। ओमेगा कोणीय वेग से ये घूर्णन गति करेगी। जब ये ओमेगा कोणीय वेग से घूर्णन गति करेगी तो इसके अंदर जो मुक्त इलेक्ट्रॉन है या फिर आप मुक्त धनावेशित कण कह सकते हैं, क्योंकि फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम के अनुसार जो आप बल का फॉर्मूला निकालने वाले हैं वो आप लोगों को धनावेशित कणों पर लगने वाले चुंबकीय बल को प्रदर्शित करता है।
अब इससे पहले आप लोगों ने एक वीडियो में एक टॉपिक पढ़ा था कि समान चुंबकीय क्षेत्र में जब कोई चालक छड़ गति करती है, यहाँ पे इसकी गति है वो घूर्णन गति है, और उस टॉपिक में आपने जो गति पढ़ी थी वो रेखीय गति पढ़ी थी। यानी समान चुंबकीय क्षेत्र में यदि कोई इस तरह की कोई चालक छड़ रखी हुई है और वो जब आगे की तरफ एक समान वेग से गति करती है, नियत वेग से गति करती है, तो उसके सिरों पर प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है। तो वहां पर अपन ने सीधी रेखीय गति के कारण उत्पन्न होने वाले प्रेरित विद्युत वाहक बल का फॉर्मूला पढ़ा था। तो वो का वो फॉर्मूला अपन यहाँ पे अप्लाई कर देते, पर अब नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पे जो गति हो रही है वो इसकी रेखीय गति नहीं है, ये इसकी घूर्णन गति है। तो क्यों ना अपन इसकी घूर्णन गति की जो तुलना है वो किसी ना किसी तरीके से रेखीय गति से कर ली जाए, ताकि अपन प्रेरित विद्युत वाहक बल का जो फॉर्मूला बी वी एल अपन ने पढ़ा था, बी चुंबकीय क्षेत्र था, वी उसका रेखीय वेग था और एल उसकी लंबाई थी, इन तीनों के गुणनफल के तुल्य पड़ा था। वेग की जो दिशा है वो चुंबकीय क्षेत्र और लंबाई के लंबवत होनी चाहिए थी। तो उस फॉर्मूले को अपन यूज कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए करेंगे क्या कि ओ को केंद्र मान करके स्मॉल एल लंबाई के ऊपर, स्मॉल एल दूरी के ऊपर जाके और इसका एक बहुत छोटा सा टुकड़ा लेंगे और इस टुकड़े की जो लंबाई है वो अपन कितनी मान लेते हैं, डी एल मान लेते हैं। अब ये जो लंबाई अल्पांश डी एल है, इसकी लंबाई बहुत छोटी सी है, एक कण की भांति है, और जब ये आगे की तरफ गति करेगा, इस तरह से गति करेगा, तो इस डी एल की जो गति है वो घूर्णन गति ना होकर के रेखीय गति हो जाएगी, और इसका जो वेग है उस वेग को अपन रेखीय वेग जो इसका आएगा उस वेग को अपन कितना मान लेते हैं, v मान लेते हैं। तो यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र तो हो गया आपके पास बी वेक्टर, इसकी जो रेखीय वेग की गति है वो हो जाएगी v और इसकी लंबाई है वो हो जाएगी dl। यानी ये जो अल्पांश टुकड़ा है ये आपके पास वही एक चालक छड़ बन जाएगी जो समान चुंबकीय क्षेत्र में नियत वेग से गति कर रही है, और इसके सिरों पर उत्पन्न होने वाले विद्युत वाहक बल का फॉर्मूला अपन ने डिराइव कर लिया था, अब अपन ने उसको डायरेक्ट याद कर लिया है, बी वी एल आ जाएगा। और इसी तरीके से इस पूरी छड़ को छोटे-छोटे अल्पांशों में विभाजित करके प्रत्येक के ऊपर उत्पन्न प्रेरित विद्युत वाहक बल कैलकुलेट करेंगे और सबका योग कर देंगे। और इसका दूसरा तरीका आप जानते हैं कि इसका जीरो से लेकर के कैपिटल एल यानी लंबाई के सापेक्ष इसका समाकलन कर दिया जाएगा। तो ये अपना प्रोसीजर रहना है। अब अपन इसको पैराग्राफ के रूप में जो बातें दे रखी हैं उनको थोड़ा सा लिख लेते हैं।
तो यहाँ पर अपन ने लिखा है कि पृष्ठ के तल के लंबवत अंदर की ओर समान चुंबकीय क्षेत्र बी सदिश में, यानी जो चुंबकीय क्षेत्र है उसकी दिशा को व्यक्त कर दिया है, पृष्ठ के तल के लंबवत है, अंदर की तरफ है, समान चुंबकीय क्षेत्र कितना, बी सदिश में एल लंबाई की एक चालक छड़ है, नाम क्या है उसका, ओ ए। क्या कर रही है, कोणीय वेग ओमेगा से घूर्णन गति कर रही है। जो जो प्रारंभिक बातें अपने को दे रखी हैं वो सब आसान भाषा में अपन लिख देंगे यहाँ पे। मेरे हिसाब से आपको इसको याद रखने की आवश्यकता नहीं है। अब क्या होगा कि केंद्र ओ से एल दूरी पर जाके, केंद्र ओ से स्मॉल एल दूरी पर जाके डी एल लंबाई अल्पांश लेते हैं, एक छोटा सा लंबाई अल्पांश लेते हैं जिसकी लंबाई कितनी है, डी एल है। और ये क्या कर रहा है, जो चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत दिशा में, चुंबकीय क्षेत्र आपका जस्ट अंदर की तरफ है और ये एक्स एक्स के साथ में यानी पृष्ठ के तल में है, तो चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत वी वेग से गति करता है। यहां पे इसका जो वेग है वो रेखीय वेग अपन ने लिया है, वी वेग से गति करता है। तो अब पिछला टॉपिक अपने को याद है कि भाई समान चुंबकीय क्षेत्र यदि है और उसमें कोई एल लंबाई की चालक छड़ रखी हुई है और वो यदि वी वेग से रेखीय वेग से गति कर रही है तो उसके सिरों पर प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है। और उसका फॉर्मूला, तो प्रेरित विद्युत वाहक बल, यहाँ पे अपन इसकी लंबाई को अल्पांश ले रहे हैं तो प्रेरित विद्युत वाहक बल को भी अपन डी ई से लिखेंगे। तो डी ई की जो वैल्यू है वो हो जाएगा चुंबकीय क्षेत्र, वेलोसिटी और लंबाई। क्लियर है इस तरीके से। अब अपने सामने दिक्कत ये आ रही है कि सर इसमें तो अपने को कोणीय वेग दे रखा है, रेखीय वेग आपने ले लिया, तो ये जो डी एल है, तो यहां पर अपने पास डी ई की जो वैल्यू है वो B V into D L आ जाती है। अब ये जो रेखीय वेग है इसको अपन कोणीय वेग में परिवर्तित करना चाहते हैं, तो आप वीडियो की स्क्रीन को पॉज करें और नोट्स को अच्छे तरीके से लिख लें। अपन थोड़ा आगे चलते हैं। अब अपन जानते हैं कि जो अपना रेखीय वेग होता है उस रेखीय वेग का और कोणीय वेग के बीच में एक संबंध होता है। क्या होता है कि सर रेखीय वेग v is equals to कोणीय वेग इंटू लंबाई घूर्णन x से दूरी होती है। तो इस केस में आपने घूर्णन x से दूरी कितनी मानी है, वो जो dl लंबाई अल्पांश है वो केंद्र से कितना दूर माना है, L दूरी पर माना है। तो इसको अपन L से मल्टीप्लाई कर देंगे तो अपने पास v की जो वैल्यू है वो ओमेगा L आ जाएगा। और ये वैल्यू जब अपन इसमें रखेंगे तो आपके पास जो DE की वैल्यू है वो हो जाएगी B ओमेगा एल डी एल। तो ये अपने पास केवल उस लंबाई अल्पांश डी एल के ऊपर उत्पन्न होने वाला विद्युत वाहक बल आ जाता है। और यदि अपने को संपूर्ण छड़ के ऊपर निकालना हो तो यहाँ पे अपन लिखेंगे संपूर्ण छड़ पर उत्पन्न प्रेरित विद्युत वाहक बल। तो क्या करना चाहिए इसके लिए, पूरी छड़ के लिए विद्युत वाहक बल निकालने के लिए क्या करना चाहिए, इसके लिए सर अपन समाकलन कर देते हैं। तो यहाँ पे अपन ब्रैकेट में लिख देंगे जीरो से टोटल लंबाई कितनी है एल तक समाकलन करने पर। तो जैसे ही अपन इसका समाकलन करेंगे अपने पास पूरी छड़ के लिए प्रेरित विद्युत वाहक बल आ जाएगा। तो डी ई का इंटीग्रेशन करेंगे और इधर अपने पास B omega L D L इसका इंटीग्रेशन करेंगे, लिमिट लगाएंगे जीरो से कैपिटल एल। ठीक है, अब डी ई का समाकलन क्या हो जाएगा सर, ये तो ई हो गया, बी का कांस्टेंट वैल्यू बाहर आ गया, ओमेगा कांस्टेंट वैल्यू बाहर आ गया, एक्स डी एक्स, तो एक्स का समाकलन होता है इसकी पावर एक बढ़ जाएगी और वो पावर बटा में आ जाएगी, एक्स की पावर एन का समाकलन एक्स की power n plus one upon n plus one. तो यहाँ पर एल की वैल्यू कितनी है, एल की पावर कितनी है, वन है, और जब आप इसमें वन और ऐड करेंगे तो ये आपके पास एल की पावर टू लग जाएगी और बटा में दो लग जाएगा। लिमिट ओपन करेंगे तो ये स्मॉल लिमिट और ये अपर लिमिट हो जाएगा। इसको जब अपन अप्लाई करेंगे तो बी आपके पास बाहर है, ओमेगा है, लिखिए upper limit minus lower limit, तो अपर लिमिट अपने पास एल का स्क्वायर बटा में इसके दो चल रहा है, और माइनस में जब आप लोअर लिमिट लगाएंगे तो लोअर लिमिट जब जीरो है तो उसको लिखने की यहाँ पर आवश्यकता नहीं है। तो इस तरीके से अपने पास उत्पन्न प्रेरित विद्युत वाहक बल का फॉर्मूला आ जाता है। अब यदि आप फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम लगाएं, फ्लेमिंग का बाएं हाथ का नियम किसके लिए लागू होता है? चुंबकीय क्षेत्र में गति कर रहे आवेशित कण के ऊपर लगने वाले बल का फॉर्मूला है। तो इस टॉपिक में यदि आप फ्लेमिंग का वाम हस्त नियम, बायां हाथ नियम लगाना चाहें तो सबसे पहले अपन जो तर्जनी है उसको चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में, जो पृष्ठ के लंबवत अंदर की तरफ है, और उसके बाद में अंगूठा जो है उसको आप लोगों को बल की दिशा में ले जाना है। बल की दिशा में ले जाने का मतलब है किस तरफ से, ये किस तरफ गति कर रहा है, आगे की तरफ गति कर रहा है। तो ये जो आपकी मध्यमा है वो धनावेशित कणों के गति की दिशा को बताएगी, और धनावेशित कण हैं वो आपके इस तर्जनी, इस मध्यमा की दिशा में जाएंगे। यानी कि जो छड़ आपने ले रखी है उसका बाहर वाला किनारा है उसके ऊपर धनावेश इकट्ठा हो जाएगा और केंद्र बिंदु के ऊपर आपके पास ऋणावेश इकट्ठा हो जाएगा। देखिए अलग-अलग बुक्स में, रेफरेंस गाइड में जब आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि स्थितियां अलग-अलग हैं। कारण क्योंकि कुछ एक बुक्स के अंदर जो चुंबकीय क्षेत्र है वो लंबवत बाहर ले लेता है, या फिर जो चालक छड़ की गति जो अभी अपन ने एंटी क्लॉकवाइज ले रखी है, कुछ बुक्स के अंदर उसको क्लॉकवाइज लेकर के भी सॉल्व कर सकता है। इसलिए इस बात में आपको कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है कि सर कुछ बुक्स के अंदर केंद्र है उसको पॉजिटिव और कहीं पर नेगेटिव लिखा है। तो इसके लिए वापस आप डायग्राम में जाएंगे और इसका जो ओ किनारा और ए किनारा है इनके ऊपर आवेश की स्थिति का भी निर्धारण करना होगा। पॉइंट जो इसका बाहर वाला किनारा है उसको आप लोगों को पॉजिटिव कर देना है और ओ जो इसका केंद्र वाला किनारा है उसको नेगेटिव कर देना है। अब यहाँ पे अपन इसका एक नया फॉर्मेट और बनाना चाहेंगे। यदि वो जो छड़ घूर्णन गति कर रही है उसकी अपन घूर्णन करने की आवृत्ति ले लें। घूर्णन करने की आवृत्ति का मतलब है कि एक सेकंड में पाँच राउंड पूरे कर रही है या दस राउंड पूरे कर रही है, तो एक सेकंड में जो नंबर ऑफ राउंड्स हैं वो उसकी फ्रीक्वेंसी कहलाएगी। तो इसके घूर्णन करने की जो आवृत्ति है वो अपन एफ मान लें तो अपने पास ओमेगा का फंक्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे अपन लिखते हैं कि यदि छड़ की घूर्णन आवृत्ति, घूर्णन आवृत्ति को समझ चुके हैं आप लोग, जैसे पंखा होता है ना, तो पंखे की जो घूर्णन करने की स्थिति होती है, तो ये जो घूर्णन आवृत्ति है ये एफ मान लें अपन, एफ हो तो ओमेगा का फॉर्मूला क्या होता है, ओमेगा इज इक्वल्स टू होता है टू पाई एफ। तो आप इस ऊपर वाले इक्वेशन में ओमेगा की जगह ये वैल्यू रख सकते हैं। तो आपके पास बी हो गया, ये टू पाई हो गया और एफ हो गया, उसके बाद में एल का स्क्वायर और बटा में क्या चल रहा है, टू चल रहा है। तो अब आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। टू से टू यहाँ पे रिमूव हो जाएगा, पाई और एल का स्क्वायर, एल क्या था, ये जो छड़ दे रखी है उसकी लंबाई थी, छड़ की लंबाई। अच्छा, जब ये छड़ घूर्णन गति करेगी तो क्या कोई वृत्ताकार एरिया बनेगा, वृत्ताकार पृष्ठ बनेगा? बिल्कुल बनेगा सर। और वृत्त के क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. आर क्या है यहाँ पर, छड़ की लंबाई। तो मुझे यहाँ पे नजर आ रहा है कि सर ये टू तो इस टू से कैंसिल आउट हो गया और ये जो पाई एल स्क्वायर है, इस पाई एल स्क्वायर की जगह अपन क्या लिख सकते हैं, एरिया लिख सकते हैं। तो बी हो गया, एरिया हो गया और फ्रीक्वेंसी हो गया। यहाँ पे लिख देता हूं मैं, चूंकि area that is equal to pi L square हो जाएगा। तो ये अपने पास घूर्णन गति के कारण उत्पन्न होने वाला प्रेरित विद्युत वाहक बल का व्यंजक आ जाता है। यदि कोई छड़ है वो समान चुंबकीय क्षेत्र में घूर्णन गति करती है तो प्रेरित विद्युत वाहक बल का फॉर्मूला यहाँ पे अपने पास आ जाता है। बोर्ड परीक्षा के अंदर दो नंबर का पूरा डेरिवेशन भी पूछा जा सकता है या फिर आपसे केवल मात्र ये फॉर्मूला भी पूछा जा सकता है। तो दोनों बातों को ध्यान में रखते हुए प्रश्न की स्थिति के अनुसार आपको इसका आंसर देना है, ठीक है।
अब अपने इस डेरिवेशन के ऊपर डिपेंडेंट एक एग्जाम्पल दे रखा है, एग्जाम्पल नंबर बारह जो है उसको भी अपने को यहाँ पे सॉल्व करना है। चलिए एग्जाम्पल नंबर बारह पेज नंबर दो सौ छः, टू हंड्रेड सिक्स के ऊपर दे रखा है, उसको अपन सॉल्व करते हैं। प्रश्न आपको अपनी स्क्रीन पे नजर आ रहा है, देखिए क्या कहता है कि 0.5 मीटर लंबाई की एक चालक छड़ है। तो लंबाई जो दे रखी है वो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ 0.5 मीटर है। कि एक चालक छड़ है वो एक सिरे के सापेक्ष 0.04 टेस्ला के चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत तल में, तो बी का मान दे रखा है 0.04 टेस्ला, लंबवत तल में 40 चक्र प्रति सेकंड। तो 40 चक्र प्रति सेकंड का मतलब अपने को फ्रीक्वेंसी दे दी यहाँ पे, तो ये फ्रीक्वेंसी हो जाएगी 40 और चक्र प्रति सेकंड को अपन लिखते हैं हर्ट्ज से, तो 40 हर्ट्ज हो जाएगी इसकी। के वेग से प्रति चक्र के कोणीय वेग से घूर्णन गति कर रही है, तो छड़ के सिरों पर प्रेरित विद्युत वाहक बल ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर प्रेरित विद्युत वाहक बल का मतलब है ई की जो वैल्यू है वो अपने को फाइंड आउट करनी है। तो इसके लिए आवश्यक फॉर्मूला क्या लगेगा, आपको नजर आ रहा है कि sir B is equals to प्रेरित विद्युत वाहक बल ई की जो वैल्यू है उसको अपन लिख देंगे बी ए एफ का फॉर्मूला लगा देते हैं। तो यहाँ पे अपने पास बी की वैल्यू कितनी दे रखी है 0.04, ए का मतलब एरिया हो जाएगा तो इसको अपन पाई एल स्क्वायर लिखेंगे। तो पाई का मान अपन 3.14 लिख देते हैं और एल का वैल्यू 0.5 है तो इसका स्क्वायर कर दो तो ये वैल्यू आपके पास कितनी हो जाएगी 0.25 हो जाएगी, ठीक है। और उसके बाद में एफ की वैल्यू अपने को 40 दे रखी है तो 40 यहाँ पर अप्लाई कर देंगे। चलिए अब इनको अपन कैलकुलेट कर लेते हैं और कैलकुलेशन के बाद में जो अपना आंसर आएगा उसको अपने को यहाँ पे लिखना है। आप स्क्रीन को एक बार स्टॉप करें और इसको कैलकुलेट करके और इसका आंसर निकालें। मात्रक जो है वो अपना वोल्ट में अप्लाई हो जाएगा। तो कैलकुलेशन पर इसका जो रिजल्ट है वो अपने पास प्राप्त होता है एक पॉइंट दो पाँच छः वोल्ट। तो इस तरीके से अपना ये जो आसान सा प्रश्न है वो कंप्लीट हो जाता है। नेक्स्ट टॉपिक के लिए बने रहिए हमारे साथ। यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इसे लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस करें। बहुत बहुत धन्यवाद।